वेलकम एवरिवन आज हम लोग CSI and NET mathematics में real analysis से जो uniform convergence पे question आये है उनका solution देखेंगे और यहाँ 2016 से 2019 तक जो question आये है uniform convergence पे उन सबका solution देखेंगे तो सबसे पहले इसी series में June 2019 से question आया है let gn equal to nx upon 1 plus n square x square where x belongs to 0 to infinity which of the following true as n tends to infinity यह जो हमें यहाँ पे sequence दी हुई है इसका हमें यह बताना है कि point wise convergence uniform convergence है कि नहीं है किस पे है ठीक है तो first हम देखते हैं gn x equal to हमारे पास है nx upon 1 plus n square x square अब यहाँ देखो हमारा यह interval दिया हुआ है close 0 to infinity तो यहाँ पे हम सबसे पहले 0 पे देखते हैं अगर x equal to 0 हो तो gn x क्या हो जाएगा हमारे पास 0 इसका मतलब यह जो हमारे sequence है यह 0 पे converge कर रही है अब अगर x not equal to 0 है तो उस condition में हम n tends to infinity पे limit देखेंगे वो भी हमारे पास 0 आ जाएगी यहाँ से अगर हम देखें nx upon 1 plus n square x square तो यह क्या होगा nx upon n square x square ठीक है यहाँ से हम n square x square को common ले लेंगे यहाँ पे तो यहाँ से भी अगर हम n की limit apply करेंगे infinity तो हमारे पास 0 आ जाएगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो gnx है वो point wise converge कर रही है और converge किस पे कर रही है 0 पे अब यहाँ से अगर हम एक option को तो देखें यहाँ क्या लिखा हुआ है कि यह 0 यह x पे converse कर रही है और यह x upon 1 प्लस x square पे converse कर रही है तो यह दोना option तो यहाँ से discard हो गए अब इसमें first option में कहते हो है gn converse to zero point wise point wise तो हमने देख लिया लेकिन uniform भी अभी हमें check करना है इसलिए हम first और second option के लिए वापस देखते हैं देखो यहां से हमने देखे point wise convergence कर यह 0 पे अब uniform convergence के लिए हम mn test apply करेंगे mn test क्या होता है उसके इंदर क्या होता है कि limit n tends to infinity mn equal to zero आना चीए और mn हम किस सरे से निकालते हैं यह देखे mn के लिए formula यह है mn equal to supremum of जो हमारे यह interval दिया हो है वो यहां पे x belongs to zero to infinity और modulus में gn x minus gx यह gx क्या है हमारे पास 0 जो point wise जिस पे हमारे जो sequence जिस पे converse करें point wise वो है यह ठीक है gx तो यहां से आगया supremum x belongs to zero to infinity और इसके अंदर है nx upon 1 plus n square x square अब next क्या करते हैं जो हमारे उसके अंदर जो value बची थी mode के अंदर nx upon 1 plus n square x square उसको हम एक नया function consider कर लेते हैं इसको यह जो है इसके अंदर वाला ठीक है तो हम इसको consider करते हैं let 5x equal to nx upon 1 plus n square x square अब हमें यहां से value क्या निकालने होते हैं यह देखो यहां दिया हुए supremum of इस interval में जो supremum value है उसको हमें find करना है ठीक है तो हम यहां पर क्या करेंगे इसका first derivative निकालेंगे 5x का और उसको 0 के equal put कर देंगे जिससे हमारे पास maximum और minimum वाली condition होती है न जो उससे हम इसकी value निकालनेंगे x की तो 5-x equal to 0 रखेंगे तो इसका differentiation करेंगे और इस equal to 0 तो इन सब को जो हम simplify करेंगे तो हमारे पास क्या जाएगा यहां से n square x square equal to 1 और x की value हो जाएगे plus minus 1 upon n फिर x की value यह हमारे पास आगी अब यह positive interval है हमारा तो यहां पर हम x की value क्या लेंगे यहां से plus की 1 upon n ठीक है और mn जो हमारा यह mn है इसके अंदर हम x के जग़े क्या रखेंगे 1 upon n तो यहां अगर हम 1 upon n रखें तो क्या जाएग n into 1 upon n upon 1 plus n square into 1 upon n square equal to क्या जाएगा 1 upon n तो यहां से limit n tends to infinity रखेंगे तो वो 1 upon n जो की not equal to 0 है तो अगर mn 0 आता है जब uniform convergent होता है लेकिन यहां पर mn 0 नहीं आया है इसलिए gn जो है वो uniform convergent नहीं है तो यहां से हमारा जो option 1 है वो correct हो जाएगा कि यह point wise तो convergent है बट uniform convergent नह और यह fourth यह तीनों option क्या जाएंगे इनको next question देखते हैं यह December 2018 में है question दिया हुआ है part C से है for n is greater than equal to 1 consider the sequence of functions fn x equal to 1 upon 2n x plus 1 gn x equal to x upon 2n x plus 1 on the open interval 0 1 consider the statements first statement दिया हुआ है the sequence fn converge uniformly on 0 to 1 open interval and second है the sequence gn converge uniformly on open interval 0 to 1 then हमें यह बता न है कि इन दोनों मेंसे कौन सा statement true है और कौन सा false है यह दोनों true है यह दोनों false है ठीक है fnx हमारे पास क्या है 1 upon 2nx plus 1 ठीक है तो अब सबसे पहले हम क्या करेंगे इसको uniform convergence चेक करने के लिए पहले हम इसको pointwise convergence देखेंगे कि यह pointwise convergence कर रहा है की नहीं है अगर हम uniform convergence check करते हैं तो उससे पहले हम उसको देखते हैं कि वो pointwise convergence है की नहीं है उसके बाद ही हम uniform convergence की बात करते हैं point wise convergence की limit चाहिए होती हमें तो उसके लिए हम क्या करेंगे limit n tends to infinity fn x equal to limit n tends to infinity 1 upon 2n x plus 1 यह क्या जाएगी अगर हम n tends to infinity रखें तो यह 0 आ जाएगी क्योंकि देखो यहां हम x की value ना 0 ले सकते हैं ना 1 ले सकते हैं तो अगर हम यहां से x की value इस open interval में कोई भी ले 0 और 1 के बीज अगर हम x की value यहां पर इस interval में से कोई भी value यहां put करें फिर भी हम अगर n tends to infinity करेंगे तो हमारे पास 0 ही आएगा क्योंकि हमारे यहां पर देखो यह हमारे 1 upon में क्या है और n जब भी infinity जाएगा तो यहां से क्या जाएगा हमारे पास 1 upon infinity तो यह हो जाएगा 0 जीकर तो fx क्या आगया हमारे पास 0 यहां हमारी point wise limit आगई 0 अब हमें देखना uniform convergence है की नहीं है तो uniform convergence के लिए हम mn test apply करेंगे mn test जैसे हमने first question में देखा था उसमें भी जैसे किया वैसे ही mn equal to supremum of x belongs to open 0 to 1 और mod के अंदर fnx minus fx तो यहां से जाएगा 1 upon 2nx plus 1 minus 0 तो यहां से हमारे पास जाएगा supremum x belongs to 0 1 और यहां से यह सिर्फ 1 upon 2nx plus 1 बचेगा अब इसको हम 5x consider कर लेंगे यह रह ठीक है अब 5-x निकालेंगे हम ठीक है अब अगर हम देखो इस 5-x को अगर हम 0 के equal put करें तो यहां से हमारे पास x की कोई value नहीं आएगी तो जब भी हमारे पास ऐसी situation हो उसमें तो हमने क्या किया था कि हमने उसमें हमें मतलब उसकी value चाहिए थी maximum minimum यानि कि हमें supreme value चाहिए होती है x की तो अगर हम इस open interval में बात करें तो हम इसमें अगर उसकी value निकालेंगे अब यहां से 0 रखके तो हम इसकी value निकाल नहीं सकते x की तो अब हम क्या करेंगे यहां पर यह देखेंगे कि यह sequence जो है हमारी यह जो हमने fx जो sorry यह जो 5x कंसेडर की है यह increasing है यह decreasing है कि देखो यह value आ रही है हमारी minus में यानि कि यह value क्या होगी less than 0 यहां से less than 0 यानि कि sequence जो होगी वो क्या होगी decreasing होगी तो decreasing होगी तो यहां से x क लेंगे हम zero अगर यह मानलों अगर हमारे पास यह वैल्यू आई होती प्लस में अगर वैल्यू आई होती तो यह जाता greater than zero उस condition में sequence increasing हो जाती और increasing कि condition में हम zero और one में से x की value फिर क्या लेते बन लेते ठीक है मैंने दोनों टाइप के question बता हैं तो यहां देखो उसमें तो हम उस तरह से निकाल लेते value एक इस method से हम इसको कर सकते हैं तो यहां पर mn की value क्या जाएगी अब x की जगह रखतेंगे 0 तो यहां पर देखो x की जगह 0 रखतेंगे option 1 क्या पूल रखा है? फस्स फस्ट क्या है कि uniform conversion है जबके नहीं है और फॉर्थ उप्षण में दिया हुआ है फस्स बोर्ट जबकि हमारा फॉर्स ऑप्षण तो फॉर्स हो गया तो यहां से एगर आखिया तो मारा फॉर्स ऑप्ष्ण और फॉर्स ऑप्षण दोनों incorrect हो गए और यहां से हमारा second option correct हो गए क्योंकि यह बोल रहा कि first is false जबकि हमने यही देखा है कि first हमारा false है तो यह correct हो गया statement अब बस हमें यह देखना है कि second जो gnx है वो uniform conversion ठेकी नहीं है तो gnx लिखते हैं similarly वो ही process apply करेंगे सबसे पहले point wise conversion चेक करेंगे तो उसके लिए हम limit apply करेंगे तो x के किसी भी value के लिए हम अगर limit and tends to infinity करेंगे तो वो 0 आएगा तो gx के value 0 आगई फिर हम mn के value निकालेंगे तो mn इकुल to supremum of gnx minus gx तो हमारे पस mn यह आएगा अब इसको हम 5 consider करेंगे फिर 5-x निकालेंगे अब देखो इसमें क्या आया 5- यह आया हमारे पास greater than 0 इसको अगर हम देखें यह हमारे पास greater than 0 positive sign है इसका मतलब यह increasing है sequence तो increasing है इसलिए हम जो x की value लेंगे वो क्या लेंगे 1 लेंगे तो mn में जब हम x की जगए 1 रखेंगे तो यह आजाएगा 1 upon 2n plus 1 यह mn आजाएगा तो limit and tends to infinity apply करेंगे तो mn equal to 0 क् यह किस सरह से बन जाएगा 1 upon infinity तो mn आगया हमारे पास limit apply करने पे 0 यानि कि gnx हमारा uniform convergent है open interval 0,1 में तो option 3 हमारा हो जाएगा यहां से correct जो यह था हमारा option 3 first is false and second is true यह correct है और यह हमारा part c से है और यह भी हमने देखा है कि यह भी correct है कि first statement of a false है तो यह दोनों option हमारे correct हो ज करेंगे अगर आप लोगों को कुशन के solution समझ में आ रहे हैं तो प्लीज लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक यू